सुप्रभात विद्यार्थियों, आशा है आप लोग पूर्णतः स्वस्थ होंगे। हम लोगों ने अपनी पिछली क्लास में भाषा के तेरहवें यानी कि अंतिम बिंदु के विषय में विस्तृत रूप से अध्ययन किया था, जिसके अंतर्गत हमने देखा था कि अनुस्वार अनुनासिक ध्वनियाँ क्या हैं, इनके प्रतीक चिन्ह क्या है और शुद्ध रूप में इनका लेखन किस प्रकार किया जाता है। विद्यार्थियों, अपनी क्लास में मैंने ये भी बताया था कि हम लोगों ने अपने इस भाषा के पाठ्यक्रम का ऑनलाइन शिक्षण कार्य छठे बिंदु से प्रारंभ किया था, यानी कि हम अपने पाठ्यक्रम में छठे बिंदु को लेकर चले थे, क्योंकि प्रारंभ के पाँच बिंदुओं का हम लोगों ने विस्तृत अध्ययन महाविद्यालय में कर लिया था। लेकिन मैंने आपसे ये भी कहा कि अब हम लोग प्रारंभ के पाँच बिंदु, जो हमारे पाठ्यक्रम के प्रारंभ के पाँच बिंदु हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण हैं, उनका हम लोग पुनः अध्ययन इस ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से कर लेंगे। तो अपनी इसी बात को दृष्टिगत रखते हुए आज हम अपने पाठ्यक्रम के प्रथम बिंदु को लेते हैं, यानी कि विद्यार्थियों, आज हम लोग अपने पाठ्यक्रम के प्रथम बिंदु जो कि पठन और वाचन के रूप में है, उनका अध्ययन करेंगे। तो जैसा कि हम लोग को विदित है कि पठन और वाचन की हमारी भाषा में अहम भूमिका है। देखा जाए तो शिक्षा को ग्रहण करने का ये सर्वाधिक सशक्त माध्यम है। जब भी हम कभी पत्र, पत्रिकाओं, पर्ची या किसी लिखित सामग्री का अध्ययन करते हैं तो उसी को हम पठन या वाचन कहते हैं। वाचन में शब्द के साथ-साथ ध्वनि का भी समावेश होता है और विद्वानों ने तो इसे अर्थ ग्रहण करने के संदर्भ में स्वीकार किया है। अतः जब शब्द के साथ ध्वनि और अर्थ दोनों का समावेश हो तो उसे हम पठन या वाचन कहते हैं। विद्यार्थियों, हमारी भाषा के मुख्यतः दो रूप हैं। नंबर एक यानी कि पठन, वाचन या फिर मौखिक अभिव्यक्ति। नंबर दो लेखन यानी कि लिखित अभिव्यक्ति। तो जब भी शब्दों के साथ ध्वनि, लिपि, प्रतीक आदि बिंदुओं का समावेश होता है तो वो पठन या वाचन के अंतर्गत आता है। या यूँ कहें कि लिखित सामग्री को जो कि प्रतीक चिन्ह और ध्वनि के साथ होते हैं, उनका पठन वाचन कहलाता है। तो इस प्रकार विद्यार्थियों, हमने देखा कि ये पठन और वाचन क्या है। अब हम देखते हैं कि ये पठन क्या महत्व रखता है हमारे जीवन में या फिर विद्यार्थी जीवन में।
तो यदि देखा जाए तो पठन और वाचन का हमारे संपूर्ण जीवन में अत्यधिक महत्वपूर्ण स्थान है और इसकी विस्तृत रूप में शिक्षा देना शिक्षक के लिए नितांत आवश्यक है, क्योंकि ये जो पठन और वाचन है इसका हमारे जीवन के प्रत्येक क्षण या प्रत्येक पग पर इसका जो है महत्व है और इसकी हमें आवश्यकता पड़ती है। विद्यार्थियों, इसमें किसी भी प्रकार का कोई क्राइटेरिया निर्धारित है ही नहीं, मापदंड निर्धारित है ही नहीं। ऊंच नीच, छोटा बड़ा, अमीर गरीब, सभी प्रकार के व्यक्तियों को पठन और की आवश्यकता पड़ती है। जो व्यक्ति पठन और वाचन में अभ्यस्त हो जाता है या इसका अच्छे से अध्ययन करता है, वो समाज में प्रतिष्ठा भी खूब प्राप्त करता है। अब हम देखते हैं कि विद्यार्थी जीवन में कितना महत्वपूर्ण है। तो विद्यार्थियों, आपके संदर्भ में तो ये बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, यानी कि विद्यालय में जितने भी प्रकार के कौशल की शिक्षा दी जाती है उनमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण पठन कौशल है। पठन में जो है एक सभी प्रकार के ज्ञान का समावेश है, या ये कहें या ये कहूँ कि पठन जो है वो ज्ञान की कुंजी है। जब बालक पठन कौशल में अपने को अभ्यस्त कर लेता है, संलग्न कर लेता है, तो विद्यालय के अन्य विषयों को समझने में भी उसे किसी भी प्रकार की कठिनाई का अनुभव नहीं होता है और वह उसे सुगमता से समझ लेता है या आत्मसात कर लेता है। तो वाचन जो है वो एक प्रकार की कला भी है। इसके द्वारा बालक की बौद्धिक क्षमता का विकास होता है। हमारे जितने भी प्रकार के जितने भी साहित्य हैं, ये हमारी जो धरोहर है, गीता, महाभारत या अन्य और किसी भी रूप में, काव्य रूप में, गद्य रूप में, उनको, उनका रसास्वादन भी, उनका आनंद भी बालक पठन और वाचन के द्वारा ही ले सकता है। तो इस प्रकार से ये वाचन हमारे विद्यार्थी जीवन में भी बहुत महत्वपूर्ण है, <clears throat> क्योंकि इस कौशल को समझने के बाद विद्यार्थियों को विद्यालय के अन्य विषयों को भी समझने में बहुत लाभ प्राप्त होता है या सुगमता का अनुभव होता है। अब विद्यार्थी हम देखते हैं कि ये जो वाचन पठन कौशल है ये अपने में किन किन उद्देश्यों को लिए हुए है, यानी किन उद्देश्यों को इस, इसने निर्धारित किया है। तो इसमें जो हम पहला पॉइंट विद्यार्थियों लेते हैं वो सर्वप्रथम जो हम पहला पॉइंट हमारा इसमें होगा वो ये होगा कि पठन के द्वारा, है ना, विद्यार्थियों को शुद्ध अक्षर और शब्द उच्चारण के योग्य बनाना।
यानी बालक को इतना हम अभ्यस्त कर दें कि उसका जो अक्षर का उच्चारण है और शब्द का उच्चारण है वो बिल्कुल शुद्ध हो जाए इस पठन और वाचन के द्वारा। नंबर दो, बालक में उचित आरोह अवरोह, है ना, लय गति के साथ वाचन की क्षमता का विकास करना। यानी कि जब आप विद्यार्थी जानते हैं कि हमारे भाषा में गद्य पद्य रूप मेन है तो जिससे कि जब बालक पद्य साहित्य का या काव्य का जो है प्रस्तुतिकरण करे तो उसका आरोह अवरोह लय गति बिल्कुल उचित गति से चले। ठीक है? इसके बाद हम नंबर तीन पे ले सकते हैं कि विद्यार्थियों में ऐसी क्षमता उत्पन्न करना कि वो विषय वस्तु का ज्ञान समुचित रूप में हासिल कर लें, है ना? समुचित रूप में हासिल कर लें और उनका सही क्रम में प्रगटीकरण कर सकें। इसके अलावा विद्यार्थियों, बालकों को इतना प्रभावशाली बना देना है वाचन पठन के क्षेत्र में कि जब भी वो किसी भी प्रकार के का प्रस्तुतिकरण करें तो श्रोता आनंद मुग्ध हो जाए। ठीक? इसके बाद हम इसमें, इसके उद्देश्य में एक और महत्वपूर्ण ले सकते हैं कि पठन और वाचन के द्वारा बालक की भाव ग्रहण करने और अर्थ ग्रहण करने की क्षमता का विकास करना। यानी जब बालक पठन करेगा, वाचन करेगा तो उस, वो उसमें इतना अपने को इन्वॉल्व कर लेगा कि वो जो कुछ भी पढ़ेगा उसको वो आत्मसात ही करेगा और अर्थ और नर्थ का भेद भी वो समझ जाएगा। ठीक है विद्यार्थियों, इसी प्रकार के इसके अंतिम उद्देश्य के रूप में हम ले सकते हैं कि बालक की संकोच प्रवृत्ति का निवारण करना या उसको दूर करना। क्योंकि प्राय ऐसा होता है विद्यार्थियों कि बहुत से बालक ऐसे होते हैं जो लेखन कार्य में कार्य तो बहुत अच्छा करते हैं, किंतु उनकी वाचन और पठन की जो योग्यता है वो थोड़ी सी मंद होती है। किस कारण? क्योंकि उनमें झिझक होती है। तो वाचन और पठन के द्वारा उनकी झिझक और संकोच की प्रवृत्ति को दूर करना कि जब वो प्रथम बार पढ़ेंगे तो हो सकता है थोड़ा संकोच के साथ पढ़ें, लेकिन जब वो पठन और वाचन निरंतर रूप में करेंगे तो उनकी इस प्रवृत्ति का भी जो है निवारण हो जाएगा। तो इस प्रकार विद्यार्थियों ने देखा कि पठन और वाचन के द्वारा हम निम्नलिखित उद्देश्यों की पूर्ति कर सकते हैं। तो विद्यार्थियों, आज की क्लास में हमने देखा कि ये पठन वाचन कौशल क्या है, ये किन किन अर्थों को अपने अंदर लिए हुए है, इनका महत्व किन किन कारणों से है और इनके कौन कौन से मुख्य उद्देश्य हैं। आशा है ये सभी बिंदु आपको स्पष्ट रूप से समझ में आए होंगे। अपनी अगली क्लास में हम लोग आगे के कौशल के विषय में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।